तो इधर यूपी में चुनावी तैयारी शुरू हो गई है, लेकिन एक चुनाव है जो अभी तक उसकी लड़ाई खत्म होने का नाम नहीं ले रही और वो है बंगाल की लड़ाई। जी हां, वहां पर चुनावी हिसाब किताब अभी भी जारी है। Suvendu Adhikari और ममता बनर्जी जैसे दंगल कर रहे हैं।
तस्वीर नंबर एक, शुभेंदु के घर ममता की पुलिस। तस्वीर नंबर दो, ममता की अर्जी पर शुभेंदु को नोटिस। तस्वीर नंबर तीन, मुकुल रॉय पर बीजेपी का दंगल। सबसे पहले बात इन तस्वीरों की। ये तस्वीरें Suvendu Adhikari के घर की हैं। सीआईडी की टीम मौजूद है जो शुभेंदु के बॉडीगार्ड की मौत के तीन साल बाद जांच के लिए पहुंची। दरअसल दो हज़ार अठारह में शुभेंदु के बॉडीगार्ड शुभब्रतो ने खुदकुशी कर ली और अब घर वालों की शिकायत पर हत्या का केस दर्ज कर नए सिरे से जांच शुरू की गई है। बड़ी बात यह है कि शुभब्रतो के भाई टीएमसी से एमएलए हैं। वहीं कोलकाता हाईकोर्ट में नंदीग्राम चुनाव के नतीजों के खिलाफ ममता की अर्जी पर ऑर्डर आया। हाईकोर्ट ने शुभेंदु को नोटिस जारी किया है।
वहां पर हाईकोर्ट ने Suvendu Adhikari चुनाव आयोग को नोटिस जारी करते हुए जो चुनाव हुए थे उससे संबंधित सामग्रियों को संरक्षित रखने का आदेश दिया है। दरअसल ममता बनर्जी भाजपा खास तौर पर Suvendu Adhikari को बंगाल में एक इंच भी जमीन छोड़ने के लिए तैयार नहीं है।
कई मुद्दों पर ममता और शुभेंदु आमने सामने हैं। बंगाल में विधानसभा के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का पद भी जंग का अखाड़ा बना हुआ है। कुछ दिनों पहले विधानसभा के स्पीकर विमान बनर्जी ने मुकुल रॉय को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बना दिया। इसी के बाद मुद्दे ने तूल पकड़ना शुरू किया। बीजेपी का कहना है कि नियम के मुताबिक ये पद बीजेपी को मिलना चाहिए, क्योंकि राज्य में बीजेपी एकमात्र विरोधी दल है और विधानसभा में जितनी भी कमेटियां होती है उसका चेयरमैन विरोधी दल के विधायक को दिया जाता है। बीजेपी ने इस पीएसी चेयरमैन पद के लिए अशोक लहरी का नाम प्रस्तावित किया था, लेकिन स्पीकर विमान बनर्जी ने मुकुल रॉय को पीएसी का चेयरमैन बना दिया।
ये तोड़ा है। गवर्नर जी कॉन्स्टिट्यूशन का रक्षक है, गवर्नर जी का समन में असेंबली चलता है, इसलिए हम सब लोग गवर्नर का, महामहिम राज्यपाल का उसका इंटरवेंशन हम लोग रिक्वेस्ट किया है और कुछ कीजिए, रूल्स को वायलेशन हुआ है। और इस मुद्दों को लेकर हम लोग सब स्टेट में लीडर ऑफ the house, नेता प्रतिपक्ष और अध्यक्ष उपाध्यक्ष को पास हमारी कॉपी हम लोग भेजने का डिसीजन लिया।
इसी विरोध में बीजेपी के विधायकों ने विधानसभा की सभी कमेटियों से इस्तीफा दे दिया। इस सिलसिले में Suvendu Adhikari के नेतृत्व में बीजेपी विधायकों ने राज्यपाल जगदीप धनखड़ से मिलकर शिकायत भी दर्ज कराई। सिर्फ यही नहीं, बीजेपी इस मामले की शिकायत राष्ट्रपति से भी करेगी। इस बीच टीएमसी ने साफ कर दिया है कि पीएसी चेयरमैन किसे बनाया जाए, इसका फैसला एकमात्र विधानसभा स्पीकर के हाथ में है।
जो लोग चुने गए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में, उन्हीं का बीच से कर सकते हैं। ये कहीं लिखा नहीं है कि विरोधियों को करना चाहिए या बीजेपी को करना चाहिए। तो आज भी हमारे स्पीकर का बयान है कि वो जो किया है सही किया है और उनका अधिकार के अंदर किया है। ये जो बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि वो कमेटी का चेयरमैनशिप छोड़ देंगे, इससे हमें क्या फर्क पड़ेगा?
अब ममता और शुभेंदु की सियासी लड़ाई में रोज रोज नए नए मोड़ आ रहे हैं।
पश्चिम बंगाल में राजनीतिक लड़ाई का जरिया आंदोलन है और इस वक्त बीजेपी को आगे बढ़ने के लिए एक आंदोलन खड़ा करना है और उनके हाथ में जो मुद्दा है वो है इस वक्त, और जो बड़ा मुद्दा है वो है पीएसी के चेयरमैन पद पे हुई गड़बड़ी, और इसी मुद्दे को हाथ में लेकर बीजेपी आगे बढ़ने की कोशिश में है, आंदोलन करने की कोशिश में है। कैमरामैन तापस बेरी के साथ अनुपम मिश्र, आज तक, कोलकाता।